Hello friends, तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे WhatsApp chats के बारे में तो friends आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप अपनी जो WhatsApp chats का backup आपने ले रखा है उसको कैसे आप delete कर सकते हैं जो आपकी Google Drive Online Storage है वहाँ से तो friends मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाया है और उसमें आपको बताया था कि जो आप WhatsApp बैकप लेते हैं chats का वो आपके लिए कहीं न कहीं secure नहीं है क्योंकि उसमें कोई security feature उसके साथ काम नहीं करता तो friends यहाँ पर अगर आप delete करना चाहते हैं तो आज की वीडियो आपको काम की होने वाली है तो friends यहाँ पर अब मैं आचुका हूँ अपने phone की screen पर और आपको यहाँ पर सबसे पहला काम करना है आपको जो Google Drive का option आता है उसको application को आपको open करना है तो friends यहाँ पर मैं इसको open कर लेता हूँ तो अब आप देख सकते हैं कि मैंने अपना Google Drive का जो application है उसको open कर लिया है तो उनमें से आपको select करना है backup का option जिया friends यहाँ पर backups करके एक option है इसको आपको click करना है तो जब आप friends इस पर click करेंगे तो आपकी जितने भी backups आपने ले रखे हैं अपनी Google Drive के अंदर वो सभी आपके सामने आ जाएंगे तो friends यहाँ पर देख सकते हैं एक तो मेरे जो mobile phone है उसका backup है दूसरा है मेरे जो WhatsApp chats है उसका backup तो यहाँ पर आपको इसको delete करने के लिए आपको WhatsApp chats के सामने एक three dots दिख रहे होंगे वहाँ पर आपको click करना है तो friends यहाँ पर जब आप click करेंगे तो आपके सामने दो option आते हैं delete backup and turn off backup तो पहले आप इसको turn off कर दीजिए मेरी सला यही रहेगी क्योंकि आप पहले इसको delete कर देंगे तो उसके बाद आपको turn off नहीं कर पाएंगे तो turn off करने से फायदा क्या होगा कि आपका जो backup था वो update नहीं होगा आगे कोई backup नहीं आएगा वहाँ से तो इसको पहले मैं turn off कर देता हूँ friends मैंने यहां से इसको turn off कर दिया है अब हो चुका है अब यह जो कह सकते हैं turn off हो चुका और उसके बाद यह automatic delete हो जाएगा तो यहां पर friends लिखा हुआ रहा है do you also want to permanently delete your backup of whatsapp chats and media तो यहां पर मैं इसे delete कर देता हूँ तो friends यहां पर अब आप देख सकते हैं कि जो मेरा whatsapp chats का backup है वो पूरी तरह से delete हो चुका है तो दोस्तों मैं उमीद कर हूँआ कि अब आपको समझ में आ गया होगा कि आप अपनी whatsapp chats के जो backup है उसको कैसे delete कर सकते हैं गूगल ड्राइब के अंदर से तो friends यहां से आप इसको turn off भी कर सकते हैं जो आपका backup है वो update नहीं होगा और जितना backup आपने ले लिया है उतना ही रहेगा और delete हो जाएगा तो friends मैं सब उमीद करूँगा कि आपने मेरे चैनल को subscribe कर दिया होगा प्लीज चैनल को subscribe कर दें साथ ही जो bell icon उसको प्रेस कर दें ताकि जो हमारी आने वाली वीडियोस हैं आप उनको मिशना करें तो friends चलते हैं और मिलते हैं एंगली वीडियो में धन्यवाद